हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ divine masculine and divine feminine की करंट एनर्जी। सो कहीं ना कहीं दोनों तरफ बहुत स्टक फील कर रहे हैं, एक दूसरे को मिस कर रहे हैं। सो डिवाइन फेमिनाइन आपके लिए भी मैसेज है, डिवाइन मैस्कुलाइन का आपके लिए, और डिवाइन फेमिनाइन मैसेज कुछ दे रहे हैं डिवाइन मैस्कुलाइन को भी। दोनों अपने अपने फीलिंग शेयर कर रहे हैं। सो डिवाइन फेमिनाइन, आप अपने इनर वर्क पर फोकस रखिए, ठीक है। सोच लीजिए, सोच लीजिए आप यहाँ डर गई हैं और खुद पर भरोसा नहीं है, तो फिर अपने आप को उस जगह उतार कर देखिए जहाँ एक टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है और मंजिल सामने है, आप वहाँ जा नहीं पा रही हैं, आप खुद पर बैलेंस नहीं बना पा रही हैं। तो आपको क्या करना है, आपके ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपके बच्चों की, आपकी फैमिली की, आपकी भाई बहनों की। ये आपको सोचना है और देखना है कि मेरे पास अभी खाना नहीं है तो मैं कहाँ से लाऊं। मेरे सामने खाना पड़ा है लेकिन मैं वहाँ जा नहीं सकती हूँ, रास्ता बहुत मुश्किल है। बस सोच लीजिए कि मैं वो रास्ता क्रॉस कर कर वो खाना अपनी फैमिली के लिए लेकर आऊँ। सोचिए एक बांस है, उस बांस पर आपको चलकर जाना है, जिस पर आपको बैलेंस बनाते हुए उस बांस पर चलना है। और जैसे आप बैलेंस बनाएंगी, अपने कदम जैसे जैसे आगे बढ़ाएंगी, डगमगाएंगी नहीं, और ये सोचेंगी कि मैं, मेरी मंजिल सामने है, उस मंजिल तक पहुंचना है, और बैलेंस बनाकर आप उस बांस पे चल रही हैं। और तब बैलेंस बनाकर जब आप वहाँ पहुँचती हैं और वो खाना लेकर आप अपने फैमिली के पास आती हैं, तो समझ लीजिए कि आपने वो बैलेंस बना लिया है, ठीक है। आपको बैलेंस अपने कदमों को देखना है कि मेरा कदम जहाँ जा रहा है वहाँ बैलेंस बना पा रही हूँ या नहीं। बस समझिए कि सामने मेरी मंजिल है और इस मंजिल को पाना है। फोकस अपने इनर वर्क पर कीजिए, अपने आप पे कीजिए, सेल्फ लव कीजिए। आप इस जगह आ जाएंगी कि खुद आप अपने आप से डिसीजन लेंगी कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना है। ये बहुत बड़ी शक्तिशाली पावरफुल ये वर्ड मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, इसको आप ले लीजिए, ठीक है। और मैं आज आप लोगों को मैसेज दे रही हूँ divine masculine and divine feminine की, तो आप लोग सुनिए, अगर रेजोनेट करता है तो ले लीजिए, नहीं होता है तो फिर छोड़ दीजिए। सो डिवाइन मैस्कुलाइन बहुत ही स्टक है, डिवाइन फेमिनाइन भी स्टक है, एक दूसरे को वो मिस कर रहे हैं, मिरर कर रहे हैं, ठीक है।
डिवाइन मैस्कुलाइन बोल रहे हैं, बिना मेरे बोले तुम मेरी भावना को नहीं समझ सकती हो। मैं तो हर कोशिश कर रहा हूँ, अब तुम मुझे इग्नोर कर रही हो। मुझे लग रहा है कि अब तुम मुझे इग्नोर कर रही हो। मैं तुम्हारी कदर करता हूँ, तुम समझो मैं कहीं फंसा हुआ हूँ, ये तुम्हें समझना चाहिए। मैं क्यों नहीं तुम्हारे पास आ रहा हूँ, क्यों तुमसे बात नहीं कर रहा हूँ। मैं कहीं फंसा हुआ हूँ, मैं तुम्हें नहीं बता सकता, लेकिन तुम तो समझो। तुम नहीं समझोगी तो कौन समझेगा? प्लीज़ यार समझा करो। तुम सम तुम समझ क्यों नहीं रही हो? सुबह की किरण हो तुम मेरे लिए, जिससे मेरी साँसें चलती है। सुबह बनकर मेरा साथ हमेशा रहो। मुझे ऐसा लगता है तुम मुझे प्यार दो, वही प्यार दो जो पहले दिया करती थी। आज तुम सब कुछ भूल गई हो, सब कुछ भूल गई हो। तुम्हें भी बात करने को दिल करता है, लेकिन तुम में ईगो आ गया है। तुम अभी ईगो में हो, मुझे ऐसा एहसास हो रहा है। यूँ तो तुम मेरी हो, पता है, यूँ तो तुम मेरी हो और मेरी नशा भी तुम हो, इसलिए तुम मुझे परेशान कर रही हो। कोई बात है तो मिलकर बात तो कर सकते हैं, प्लीज़ बात तो कर लो। हम दोनों को पता है कि हम दोनों एक दूसरे के बिन अधूरे हैं, ये मुझे भी पता है और तुम्हें भी पता है, जैसे ज़मीन और आसमां। ठीक है, बात कर लो, नहीं तो मैं कोई पागलपन की सीमा क्रॉस कर सकता हूँ। अब बहुत हो गया, खुद को कंट्रोल कर कर रखा हुआ हूँ। प्लीज़ अब सब्र नहीं हो रहा है, तुम मुझे इग्नोर कर रही हो। ठीक है, तुम मुझसे बात करो, मैं मैसेज करता हूँ, मैसेज का आप जवाब दो। मिलना है तो एक बार मिल लो, मिल कर तो बात कर सकते हैं, लेकिन नहीं, तुम्हारा ईगो अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। प्लीज़ अपने आप को कंट्रोल रखो और मुझसे बात करो, मिलकर हम बात कर सकते हैं। अब यहाँ डिवाइन फेमिनाइन बोल रही हैं, उनकी फीलिंग्स है, I miss you, really miss you, पर मेरा दिल बेचैन है, मैंने भी कंट्रोल करके खुद को रखा हुआ है। मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता तुम्हारे सिवा। जिस किसी को भी मैं देखती हूँ, हर में बस तुम ही दिखते हो। तुम भी मेरी भावना का कद्र करो, मुझे समझो। तुम्हें मैं समझती हूँ, जैसे तुमने खुद को कंट्रोल किया है, जैसे तुमने खुद को कंट्रोल किया है, वैसे ही अपने ईगो को और गुस्सा पर भी कंट्रोल करो।
तुम्हारा गुस्सा, तुम्हारा ईगो ही तुम्हारे लिए दुश्मन है। हम दोनों के बीच यही हुआ है। तुम्हारा गुस्सा, ईगो, क्या मेरी कदर नहीं है? क्या मेरी कोई भावनाएँ नहीं है? मैं भी तो प्यार करती हूँ। तुम्हें एहसास होता है कि हम एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, तो मैं भी वही समझती हूँ। तुम भी मुझे समझो। कदम से कदम मिलाकर ही हम लोग चल सकते हैं। लेकिन जहाँ ईगो आता है वहाँ प्यार नहीं होता है, सिर्फ लड़ाई झगड़े होते हैं। तुम भी तो मुझे समझो, मैं भी तो अपने आप को कंट्रोल करके रखा हुआ है। मैं क्या नहीं सोचती हूँ तुम्हारे बारे में? बहुत सोचती हूँ, बहुत मिस करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ। लेकिन आपका ईगो, आपकी फैमिली, आपका गुस्सा, ये मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करता है। मैं भी मिस करती हूँ। मुझे पता है कि मेरा तेरा रिश्ता क्या है, मुझे पता है कि ये रिश्ता तेरा मेरा क्या है। कैसे मैं कह दूँ कि तेरे बिना कितना बेचैन है दिल, तेरे बगैर, तेरे बगैर बहुत प्यार करती हूँ, बहुत मिस करती हूँ। लेकिन मैं एक बार ज़रूर बोलूँगी कि तुम खुद पर कंट्रोल किए हो, वैसे ही अपना ईगो और गुस्सा पे कंट्रोल करो, मेरी कद्र करो, मेरी भावनाओं को समझो। प्यार मैं भी करती हूँ। जैसे रात दिन होते हैं वैसे हम दोनों का साथ है, ठीक है। तो divine masculine and divine feminine की एक करंट एनर्जी है, दोनों एक दूसरे को मिस कर रहे हैं लेकिन बात नहीं कर रहे हैं। मैसेज आ भी रहा है तो मैसेज का जवाब नहीं दे रही हैं, वो बात करना चाह रहे हैं तो बात नहीं हो पा रही है। कहीं ना कहीं कोई डिवाइन मैस्कुलाइन प्रपोज करने वाले हैं डिवाइन फेमिनाइन को, और कोई मैस्कुलाइन प्रपोज कर दिए हैं, और इसमें से कुछ लोग मैस्कुलाइन हैं जो डिवाइन फेमिनाइन से मैरिज के लिए भी प्रपोज करने वाले हैं। दोनों ही स्टक है, दोनों ही मिस कर रहे हैं और काफ़ी इमोशनल भी हैं, एक दूसरे के बगैर अधूरे लग रहे हैं। दोनों में बहुत ज़्यादा प्यार उभर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों में अभी ईगो का लड़ाई हो रहा है। ईगो ना कहिए, ये सेल्फ लव की लड़ाई है, खुद को समझने की है, एक दूसरे को समझने की। ये दुनिया एक दूसरे को समझा रही है। सो माय डियर फेमिनाइन, आप खुद को कंट्रोल कीजिए, वैसे ही कीजिए जैसे आप अपने आप पर फोकस कर रही हैं। खुद पर प्यार कीजिए, खुद पर विश्वास कीजिए, यूनिवर्स पर विश्वास कीजिए, एंजल्स पे विश्वास कीजिए, अपने प्यार पे विश्वास कीजिए, अपने डिवाइन मैस्कुलाइन पे विश्वास कीजिए और आगे बढ़ जाइए। भले ही रास्ता टेढ़ा मेरा हो, लेकिन मंजिल सामने है, बस आपको देखने की ज़रूरत है। आपका मंजिल आपके सामने है, एक कदम बढ़ाइए और आगे बढ़ते जाइए। So my divine feminine, my viewers, my subscriber, all the best. हमेशा पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।
पॉजिटिव रहेंगे, पॉजिटिव सोचेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। सो गॉड ब्लेस यू. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। So thank you so much.